Good morning student, this is your music teacher. Student, कल के टॉपिक में हमने सीखा था ताल दादरा की इगुन और दुगुन की लयकारी। ताल दादरा की इगुन में लिखते समय सबसे पहले हमने लिखा था कि मात्रा कितनी होती हैं, विभाग कितने हैं, ताली कौन सी मात्रा पर है, खाली कितनी मात्रा पर है और किस तरह से हमें इगुन लिखनी है कि एक एक मात्रा के नीचे एक वर्ड। और दुगुन की लयकारी में लिखा सीखा था कि एक मात्रा के नीचे दो वर्ड। तो आज हम चलते हैं तिगुन की लयकारी किस तरह से लिखती हैं। तिगुन का मतलब होता है कि तीन, एक मात्रा के अंदर तीन वर्ड आएंगे। आज हम ये देखेंगे ताल दादरा में तिगुन किस तरह से लिखनी है। हमारी सिक्स मात्रा की ताल थी one two three four five six, धा धीना धा तीना, ए, एक दो तीन चार पाँच छः। यहाँ पर हमारी सिक्स मात्रा कंप्लीट हो रही है। बाकी की हमारी मात्राएं बची हैं तीन चार पाँच छः। तो हमें क्या करना है, धा धीना धा तीना, यहाँ तक हमारी ये कंप्लीट हुआ लिख के, फिर हम इसको दो बार और रिपीट कर देंगे, धा धीना धा तीना धा धीना धा तीना। तिगुन का मतलब होता है कि पूरी मात्रा को तीन बार रिपीट करना। और चिन्ह का है इसमें क्रॉस वही लगेगा फर्स्ट मात्रा पर और खाली फोर मात्रा पर, इसी तरह से लगेगा सेम मात्रा, मात्रा विभाग इस तरह से ही लिखा जाएगा, ऊपर मात्रा और विभाग और चिन्ह भी हमारे वही होंगे, लेकिन बोल लिखते समय है इसमें यहाँ पर चेंज हो जाएगा। इगुन में एक वर्ड के नीचे एक बोल और दुगुन में एक वर्ड के नीचे दो बोल और तिगुन में एक वर्ड के नीचे तीन बोल। इस तरह से हम लिखेंगे। एक बार फिर से देखेंगे तिगुन लिखने के लिए, तिगुन लिखेंगे सबसे पहले लयकारी आपसे पूछा जाए तिगुन की लयकारी लिखिए, तो आप इस तरह से लयकारी में तिगुन लिखेंगे, फिर मात्रा one two three four five six, फिर विभाग थ्री के बाद एक विभाग हो जाएगा एक और दो बोल हो जाएगा, एक मात्रा के नीचे हमें तीन वर्ड लिखने हैं। वर्ड लिखने के बाद ये ज़रूरी है आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखना, ये जो मैंने आपको इस तरह से अंडरलाइन करके इसको एक कवर किया है, मतलब तीनों मात्रा एक उसमें आ गई, एक एक चिन्ह में आ गई, मतलब इस तरह से हम इसको कवर कर देंगे। तो धा धीना धा तीना धा धीना धा तीना धा धीना धा तीना, तीनों मात्राओं को अलग अलग हम इस तरह से अंडरलाइन कर देंगे। पूरा तीन तीन वर्ड हो जाएंगे हमारे, इस तरह से अंडरलाइन करते हुए चले जाएंगे। ऐसे दुगुन में करना था, दो लाइन जब केवल सिंगल सिंगल जब वर्ड होता है तो उसके नीचे कोई भी अंडरलाइन नहीं होती, और दुगुन में भी दो वर्ड होंगे तो उसके नीचे अंडरलाइन जरूरी होती है। आप लिखते समय इस चीज़ का ज़रूर ध्यान देना कि हम नीचे इसके अंडरलाइन ज़रूर करें। फिर हमारा आता है चौगुन की लयकारी। चौगुन आपके सिलेबस में लिखने के लिए एगुन दुगुन तिगुन चौगुन आपको एग्ज़ाम में लिखने के लिए दुगुन, तिगुन, चौगुन की लयकारी लिखनी होगी, लेकिन आप जब हाथ पे बीट करेंगे तो केवल आप एगुन, दुगुन और चौगुन की ही बीट करेंगे। हाथ से जब ताली बजाएँगे तो आप इन्हीं दो लयकारी को बताएँगे, दुगुन की और तिगुन की। इगुन तो आप लगा, लगानी ही है। कुछ भी लयकारी शुरू करने से पहले तो हमें इगुन, उस ताल की इगुन तो हमें लगानी ही होती है। फिर इसके बाद हम दुगुन और चौगुन की लयकारी करें। अब चौगुन लिखने के लिए, चौगुन का मतलब होता है कि एक मात्रा में चार वर्ड, चौगुन का होता है चार, तो हमें मात्रा वही one two three four five six, तो एक मात्रा में चार वर्ड लिखना है। बोल यहाँ पर तीन वर्ड थे तो हमें चार वर्ड किस तरह से लिखने हैं। ये आ गया, यहाँ से देखिए धादी नाधा, ये एक आ गया, तीना धादी नाधी तीना, यहाँ यहाँ कंप्लीट होगी, ये आया ना यहाँ से ना नाधा तीना, ये कंप्लीट हो गया। फिर हमारा फिर से हमें यहाँ तक हमारी तीन मात्रा कंप्लीट हो गई, फिर से हमें इसको वही करना है, धादी नाधा तीना धादी नाधी तीना, फिर हमारा ये हो जाएगा धादी नाधा तीना धादी नाधा तीना। फिर से देखिए चौगुन, धादी नाधा तीना धादी नाधा तीना, धादी नाधा तीना धादी नाधा तीना। बहुत आराम से आप इस चीज़ की प्रैक्टिस करेंगे, ये प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप बहुत आराम से लिखना शुरू कर देंगे। और इसमें चौगुन लिखते समय ज़रूर ध्यान देना कि इसके नीचे चार वर्ड, एक मात्रा के नीचे ही चार वर्ड आने चाहिए। जैसे वन मात्रा है तो उसी के नीचे हमारे चार वर्ड आने चाहिए, आगे पीछे मात्रा को नहीं करना है। और लिखने की आप प्रैक्टिस करिए इस एक गुण, दुगुन और तिगुन चौगुन की। और इसके आगे इस ताल को आगे हाथ पे कैसे बजाना होता है इसकी बीट हम आपको लास्ट टॉपिक में बताएंगे। Thank you.